दोस्तों, आज हम ईवीएस की ईवीएस के जानवर इस टॉपिक पर थोड़ी सी चर्चा करेंगे, क्योंकि इस पर बहुत सारे सवाल ईवीएस के पेपर में पूछे जाते हैं। शुरुआत करते हैं। हाथी हाथी पर तो सब ईवीएस के पेपर में सवाल आते ही है। तो हाथी, एक हाथी एक बड़ा हाथी एक दिन में सौ किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। हाथी को उसके दांतों के लिए मार दिया जाता है। हाथी बहुत कम आराम करता है। यह दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ से खेलना बहुत भाता है। इससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। वैसे उसके कान भी पंखे की तरह होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी अपने कान हिलाकर हवा करता है। हाथी अपने झुंड के साथ रहता है। हाथियों हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। झुंड की सबसे बुजुर्ग हथिनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। मतलब उनके जो झुंड रहता है उसमें सिर्फ हथिनियाँ और उनके बच्चे रहते हैं। एक झुंड में दस से बारह हथिनियाँ और बच्चे होते हैं। हाथी चौदह से पंद्रह साल तक ही इस झुंड में रहते हैं, फिर वह झुंड छोड़ देते हैं और अकेले रहते हैं। मतलब वह जो हाथी रहता है वह अपनी माँ के साथ चौदह से पंद्रह साल तक उस झुंड में रहता है और जब बाद में वो मेल जो हाथी रहता है वो अकेले रहना शुरू कर देता है। हाथी के तीन महीने के बच्चे का वजन 200 किलोग्राम होता है। इस पर बहुत बार सवाल पूछा गया है कि हाथी के बच्चे का वजन कितने किलोग्राम होता है, तो 200 किलोग्राम होता है। हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद करते हैं, अपने बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए एक दूसरे का साथ देते हैं। हाथी पृथ्वी स्थल के सबसे बड़े स्तनधारी है। हाथी को केले पसंद है। आगे के देखेंगे, बाघ के बारे में देखते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भाप लेती है और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इसे इसे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। मतलब उनकी मूछें जो रहती है खाली पीली नहीं है, वो उनके सैटेलाइट की तरह वो क्या करती है, काम करती है उनकी मूछें। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। बाघ क्या करता है, हमसे छः गुना बेहतर देखता है, मगर उसे हर चीज़ काली और सफ़ेद ही दिखाई देती है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ जाते हैं। यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। जैसे कि कुत्ते कर अपने इलाके में जैसे मूत्र करके वो अपना इलाका दिखाते हैं, उसी तरह बाघ भी करते हैं। बाघ हवा में पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने हिलने में हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है। इस पर भी सवाल पूछा जा सकता है कि को ऐसा कौन सा जानवर है जो पत्तों के हिलने और शिकार में झाड़ियों के हिलने की आवाज़ को अंतर को भांप लेता है, तो वो कौन है, बाघ।
बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़, कभी कर्राना तो कभी गुर्राना। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर तक सुना जा सकता है। बाघ के दोनों कान बाहर बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। तो इस पर भी सवाल आ सकता है कि किस जानवर के कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं, तो किसके? बाघ के। आगे देखते हैं। कुछ जानवर और पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन उनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं। यह पंखों से ढके रहते हैं। इन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुनते हैं। उदाहरणार्थ सांप, छिपकली, मेंढक, मगरमच्छ और पक्षी। जानवरों की खाल पर कोई डिजाइन नहीं होता। जानवरों के शरीर पर जो डिजाइन बना रहता है वह उनके बालों के कारण होता है। मतलब अगर उनके बाल निकाल दिया जाए तो वो कौन से जानवर के कौन सा डिजाइन रहेगा क्या उनके शरीर पर? नहीं रहेगा। वो किसके कारण है? तो बालों के कारण है। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं और वह बच्चे देते हैं। मतलब जिन जानवरों के कान बाहर की ओर दिखाई देते हैं और उनके शरीर पर बाल होते हैं वो क्या करते हैं? बच्चे देते हैं। तो इस बारे में पूछा जा सकता है कि ऐसे कौन से जानवर हैं जो बच्चे देते हैं? तो जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं और शरीर पर बाल होते हैं वो बच्चे देते हैं। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके शरीर पर बाल नहीं होते हैं और वह अंडे देते हैं। मतलब जिनके कान नहीं दिखाई देते हैं, जिनके शरीर पर बाल नहीं होते हैं वो अंडे देते हैं। सांप उसके बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर हुए कंपन को ही सुन सकता है। क्यों हमने देखा कि सांप के क्या है, कान के होते हैं क्या नहीं, छोटे छोटे छेद होते हैं, तो वो सिर्फ जमीन पर हुए कंपन को ही सुन पाता है। हाथी को उसके दांतों के लिए, गेंडे को सींग के लिए, शेर, मगरमच्छ और सांप को उसकी खाल के लिए और कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। अब ये जो दो जानवर आप देख रहे हैं पिक्चर में, तो ये है डायनासोर और ये है डोडो पक्षी। <coughs> तो ये जो जानवरों की तस्वीरें हैं वो किसमें, जो ऐसे जानवर हैं जो लुप्त हो गए हैं या फिर लुप्त हो होने वाले हैं। तो रेड डाटा बुक ऐसी बुक है जिसपे जानवरों के बारे में लिखा जाता है। रेड डाटा बुक उन जानवरों के बारे में लिखा जाता है जो लुप्त होने के कगार पर हो या फिर लुप्त हो चुके हो। उदाहरण डोडो और डायनासोर। आमतौर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं। मतलब जो जानवर दिन में जागते जागते हो, रात को सोते हैं तो उन जानवर मतलब ह्यूमन, अब ह्यूम हमें देखिए हम हमें पूरे तरह से कलर रंग दिख दिखते हैं। इस चित्र में देखिए ये ह्यूमन दिखाया है तो उसे पूरा कलर दिखता है। ये बर्ड्स दिखाई दी है तो उन्हें भी बहुत सा थो, थोड़ा अच्छे से कलर दिखते हैं। ये कुत्ता दिखाया गया है तो कुत्ते को भी थोड़ा हरे रंग में दिखाई देता है। मगर जो बाकी के जानवर है, चींटी ऐसे जो भी जानवर है दूसरे जो रात को घूमते रहते जागते हैं तो उन्हें सिर्फ काले और सफ़ेद रंग ही दिखाई देता है। आगे देखते हैं। कुछ जानवर तूफान या भूकंप आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, मतलब जो लोग जंगल में रहते हैं वो क्या करते हैं कि जानवरों के इस व्यवहार को उन्हें समझ आता है। सन 2004 में दिसंबर में आई सुनामी से कुछ समय पहले जानवर के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। इन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। आगे के देखते हैं। बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं जो मांस फाड़ने और काटने में काम आते हैं। तो बिल्ली के दांत नुकीले क्यों होते हैं, इस पर भी सवाल पूछा जा सकता है। आगे, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। दांतों से काटने और कुदरने के कारण उसके दांत घिसते हैं। तो इस पर सवाल पूछा गया है, पिछले साल ही पूछा गया है कि किस जानवर के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, तो यह इस पर आपको क्या लिखना होगा, गिलहरी। सांप के दांत होते तो नुकीले हैं पर वह अपने शिकार को चबाकर नहीं खाता बल्कि पूरा निगल जाता है। सांप के जहरीले दांतों को विषदंत या फैग कहा जाता है। मतलब उसे दो नाम है, विषदंत भी आ सकता है या फिर फैग भी। आप कोई कुछ भी उसके दांतों को क्या कहते हैं इस पर भी सवाल पूछा गया है पिछले साल की ऑनलाइन एग्जाम में। तो विषदंत या फैग इसमें से कोई भी नाम वहाँ पे आए तो आप कर सकते हैं। आगे देखते हैं स्लॉथ। यह भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं है। यह दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे से लटक कर मस्ती से सोते हैं। ये क्या है, स्लॉथ नाम के जानवर भालू जैसे दिखते हैं मगर वो भालू नहीं है। यह जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ती। जब वे अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वह पास के पेड़ पर जाते हैं। लगभग चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन में यह मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। मतलब वो आठ पेड़ों पर घूमते हैं चालीस वर्ष में, मतलब पाँच साल बाद वो एक एक पेड़ से उतर कर दूसरे पेड़ पर जाते हैं। यह सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं।
मतलब वो सत्रह घंटे तक सोता रहता है। गाय चार घंटे सोती है, अजगर अठारह घंटे सोता है, जिराफ दो घंटे सोता है और बिल्ली बारह घंटे सोती है। छिपकली सर्दियों में चौबीस घंटे सोती रहती है। तो सर्दियों में क्या हो जाता है कि छिपकलियाँ चौबीसों घंटे सोती रहती है। तो आज का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।